तो आज से आपके लिए स्टार्ट हो गए हैं site visit के वीडियोस, क्योंकि जो प्रैक्टिकल ट्रेनिंग बोल लो, इंटर्नशिप बोल लो, जो लाइव वीडियोस आपको चाहिए होती हैं साइट की, वो स्टार्ट हो जाएंगे आज से। तो आज का जो वीडियो होने वाला है वो है ब्रिक पे, मतलब ब्रिक के जो हम टेस्ट करते हैं, मैं वीडियो डाल चुका हूँ इस पर, लेकिन आज मैं आपको रिपोर्ट दिखाऊंगा जो हम लैब में टेस्ट करते हैं ब्रिक पे, बेसिक टेस्ट बताऊंगा तीन चार, और उनकी फुल रिपोर्ट दिखाऊंगा और कैसे करते हैं वो टेस्ट। एक काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, जो फ्रेशर्स हैं वो ये वीडियो ज़रूर देखना, और जिनको Practical Knowledge चाहिए वो ये वीडियो ज़रूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में आपको नॉलेज होगा कि जो ब्रिक होती है उसका बेसिक जो इंटरव्यू में भी क्वेश्चन आ सकते हैं और आपको साइट पे जाके भी काफ़ी काम आने वाले हैं। तो इंपॉर्टेंट वीडियो है, प्लीज़ कंप्लीट देखना। अभी मैं स्टार्ट करता हूँ, आपको पहले रिपोर्ट्स दिखाते जाता हूँ, साथ साथ में मैं आपको बताता जाऊँगा। इसमें लिखूंगा नहीं कुछ वीडियो में, लेकिन जो मैं बोलूँगा वो अच्छे से सुनते रहना, उसी में आपका सब कवर हो जाएगा। कोई लिखने की ज़रूरत नहीं है, आपको दिखाने की ज़रूरत कुछ नहीं है। चलो मैं रिपोर्ट आपको दिखाता हूँ, फिर बताते जाता हूँ।
तो ये जो रिपोर्ट देख रहे हो, सबसे पहले ये रिपोर्ट दिखा देता हूँ, फिर तीन चार रिपोर्ट ऐसी जिसमें आपको काफ़ी नॉलेज गेन होने वाला है। देखो जो मैंने अभी आपको साइट पे दिखाया, जो ब्रिक थी उसका हमने सबसे पहले होता है हमारा आइडेंटिफिकेशन मार्क। ये मैं क्यों दिखा रहा हूँ रिपोर्ट, इसके हेल्प से ही मैं आपको बता दूंगा टेस्ट कैसे करते हैं। बाकी अगर आपने लाइव देखने हैं लैब में कैसे करते हैं, वो डिस्क्रिप्शन में वीडियो डाल दूंगा, उसमें मैंने दिखाया हुआ है। तो आइडेंटिफिकेशन मार्क जो हमने ब्रिक देखी वो नंबर वन, कितने सैंपल लिए हमने, पांच सैंपल लिए। नंबर वन एच के ब्रिक थी वो, उसका हम टेस्ट करने वाले हैं, उसका अब्जॉर्प्शन टेस्ट हमारा होगा, water absorption test on brick, जो किसके हिसाब से होगा, as per I S three four nine five nineteen ninety two part two and three reformed दो हजार ग्यारह। इसके हिसाब से हम वो टेस्ट करने वाले हैं। वो टेस्ट क्या कहते हैं, आपने क्या करना है, सबसे पहले सैंपल ले लेना है, पांच सैंपल लिए ब्रिक के, उसको क्या करना है, ओवन ड्राइंग करना है, मतलब ओवन ड्राई वेट करना है, मतलब उसको हमने ओवन में रखना है। कम से कम कितना सेल्सियस डिग्री सेल्सियस होना चाहिए, एक सौ पांच डिग्री से एक सौ पंद्रह डिग्री सेल्सियस ओवन का टेम्परेचर होना चाहिए। कितना, नोट कर लो, एक सौ पांच डिग्री से लेके एक सौ पंद्रह डिग्री सेल्सियस तक उसका ओवन में उसको हीट करना है एक दो घंटे के लिए, ठीक है। फिर उसको निकाल लेना है ब्रिक को, फिर उसको हमने क्या करना है, पानी में इमर्स्ड कर देना है, पानी में डाल देनी है वो ब्रिक। कोई ऐसे बर्तन ले लो, उसमें वो ब्रिक पूरी अंदर पानी तक, पानी में होनी चाहिए। पहले ड्राई की, फिर पानी में डाल दी, फिर उसको रख देना है चौबीस घंटे के लिए वैसे ही। जैसे ही चौबीस घंटे बाद निकालोगे, फिर उसका हमने फिर से वेट करना है। पहले जो वेट आया था ओवन ड्राइंग की जब हमने, मतलब उसको ब्रिक को सेका या आप बोलो उसको ओवन में रख के ड्राई किया, तो उसका वेट आया था two point seven eight, two point seven two, two point seven four, two point seven three, two point three eight, ठीक है, ये आया था। फिर उसको हमने चौबीस घंटे के लिए पानी में डुबा के रखा, तो फिर उसका वेट किया हमने, वो आया three point three zero, three point seventeen, three point twenty one, three point two two, two point seven seven, ये वेट आया।
अब उस हमें क्या निकालना है, वाटर ऑब्जॉर्प्शन। तो इसके लिए फार्मूला क्या होता है, जो ये वेट आया होगा पहले, ये वेट माइनस ये वेट डिवाइड बाय दिस, मतलब समझे क्या करना है, ये वेट जो होगा आपका wet weight minus 2.78 divide by 2.78 into hundred. Clear, note हो गया। इस जैसे हम करेंगे उसको तो हमारी वैल्यू कितनी आएगी, 18.70। ये मैं लिख के बता सकता हूं लेकिन आपको इजी हो गया होगा। क्या करना है, 3.30 minus 2.78 divide by 2.78 into hundred, तो हमारा आएगा 18.70, 16.34, 16 ये आ गया इनको सबको करके। और इनकी एवरेज हमने निकाली, एवरेज कैसे निकाली, इन सबको ऐड किया, डिवाइड बाय 5 कर दिया, क्यों 5 थे तो हमारा आया 17.23। वाटर अब्जॉर्प्शन कितना आया 17.23। और जो अच्छी ब्रिक होती है उसका हमेशा 20 से कम आना चाहिए। और एक्सेप्टेबल कितना होता है, 12.5 से लेके 20% तक अगर आपका ये वैल्यू आती है एवरेज वाटर ऑब्जॉर्प्शन, तो वो ब्रिक एक अच्छी ब्रिक है, गुड ब्रिक है। अगर 20 से ऊपर हो जाता है 22 तक तो वो होती है हमारी बी क्लास ब्रिक, और 22 से ऊपर 25 तक हो जाएगा वो हो जाती है हमारी सी क्लास ब्रिक। क्लियर, ये टेस्ट क्लियर हो गया। अभी हम बढ़ते हैं अगली टेस्ट की तरफ। अगला टेस्ट क्या है हमारा, एफ्लोरेसेंस टेस्ट। इसमें क्या होता है, आपने ब्रिक पे देखा होगा व्हाइट व्हाइट सा जम गया होता है, वो क्या होता है, वो होती है एफ्लोरेंस। अगर वो भी काफी ज्यादा हो ना तो वो भी ब्रिक के लिए बिल्कुल अच्छी नहीं है, मतलब वो आपका स्ट्रक्चर के लिए बिल्कुल अच्छी नहीं है। इस टेस्ट को कैसे करते हैं हम, इसमें क्या करते हैं, एक पैन लेते हैं, मतलब एक लगा लो मैं आपको बना के ही दिखा देता हूं। एक हम पैन लेते हैं, वो ग्लास का होगा या पर स्टोन का, किसी का भी, उसमें ब्रिक खड़ी करते हैं ऐसे, और उसमें इतना 25 एम एम पानी होना चाहिए। उसको क्या करना है, जैसे आपने ब्रिक रखी थोड़ा पानी सोखने देना, उसको ऐसे रूम में रखना है जहां थोड़ा गर्म रूम हो। गर्म रूम में रखा, फिर क्या करना है, एक कवर लाना है, कोई आपके पास कपड़ा हो जहां आपके पास कोई ग्लास का हो, पूरा ढक देना है उसको। जैसे ही ढक दिया उसको तो फिर थोड़ा भी पानी इवेपोरेट नहीं होना चाहिए। और फिर उसमें चेक करना है, अगर उसमें वाइट वाइट वो ब्रिक हो गई है तो उसमें एफ्लोरेंस मतलब वो लग चुकी है, तो वो ब्रिक बिल्कुल अच्छी नहीं है। अगर थोड़ी बहुत है उसमें क्या होता है, एक होता है नील, थोड़ी भी नहीं लगी, एक ten percent, twenty percent, fifty percent. अगर 10% होता है तब तक एक्सेप्टेबल होती है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन नील हो तो वो काफी ज्यादा अच्छी ब्रिक है, वो उसमें साल्ट की काफी ज्यादा कमी, उसमें साल्ट नहीं है। तो ये दो टेस्ट आपको पता चल गई, रिपोर्ट भी आ गई। जो हमने ब्रिक नंबर, जो हमने ब्रिक देखी थी उस पर टेस्ट किया था तो हमारा नील नील आया, उसमें थोड़ी भी एफ्लोरेंस नहीं आई। अगला जो फिजिकल टेस्ट हम करने वाले हैं उसी ब्रिक पे है। तो वो ब्रिक पे क्या टेस्ट करने वाले हैं, उसकी हम लेंथ ब्रेड्थ हाइट निकालेंगे। उसकी हम निकालने क्या वाले हैं, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। और कंप्रेसिव स्ट्रेंथ कितनी होनी चाहिए, जो IS code as per IS three four nine five nineteen ninety two part one reformed 2011 कहता है, अगर आपकी अच्छी ब्रिक है तो उसकी आपकी कितनी एवरी एवरेज स्ट्रेंथ होनी चाहिए 7.5 मिनिमम चाहिए, 7.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर से कम आई तो वो ब्रिक अच्छी नहीं है। कितने से कम आई? 7.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। और ये इंटरव्यू में क्वेश्चन आता है और आपको ऐसे भी पता होना चाहिए। चलो अभी टेस्ट स्टार्ट करते हैं। ये है सैंपल ले लिए, ब्रिक नंबर वन एच के ब्रांड है ये ब्रांड। पहले ब्रिक कितनी, ये ब्रांड लिख देना है। फिर लेंथ, उसकी हमने लेंथ निकाली, उसकी जो आपकी ब्रिक होगी उसको आपने टेप से लगा देना है, क्योंकि हर ब्रिक हर जगह अलग अलग आई जाती है, पाई जाती है। तो लेंथ हमारी आई 225 एम एम, ब्रेड्थ आई उसकी 100 एम एम और हाइट उसका आई 78 एम एम, ठीक है। फिर हमने एरिया निकाला ब्रिक का। एरिया कैसे निकालेंगे, 225 इंटू मल्टीप्लाई बाई 100, वो आ जाएगा 2250, वो आ गया 2250 एम एम स्क्वायर। फिर हमने उस पर लोड डाला, जो हम कंप्रेसिव स्ट्रेंथ करते हैं टेस्ट, जैसे क्यूब का करते हैं वैसे ब्रिक का करते हैं। हमने उसमें ब्रिक डाली और लोड डालते गए और वो डेढ़ सौ पॉइंट अस्सी किलो न्यूटन लोड पे फेल हो गई, मतलब टूट गई, क्रैक आने दिख, दिखने स्टार्ट हो गए। वो मिल गया हमें, लोड मिल गया कि कितने में टूटी। फिर हम क्या करेंगे, लोड डिवाइड बाय एरिया होता है हमारा, जो 150.80 होगा, इसको किससे डिवाइड करेंगे, टू टू पॉइंट फाइव जीरो जीरो से। इसको भी हम किसमें न्यूटन, इसमें मीटर, मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट कर लेंगे, वो हो जाएगा हमारा two two point five zero zero. डेढ़ सौ पॉइंट अस्सी डिवाइड बाय क्या कर देना है, टू टू फाइव पॉइंट फाइव जीरो करेंगे तो हमारा आ गया एवरेज कंप्रेसिव स्ट्रेंथ आ गई हमारी किसमें, न्यूटन मीटर में, वो क्या हो गई न्यूटन एम एम स्क्वायर में 6.70। क्लियर, इतना क्लियर हो गया। फिर दूसरा सैंपल भी ऐसे करेंगे, ये आ गया उसकी लेंथ ब्रेड्थ हाइट, फिर उसका एरिया हमारा निकल जाएगा कैसे, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, एरिया आ गया। फिर हमने लोड डाला उस पर तो ए वन सिक्सटी सेवन पे वो फेल हो गई, क्रैक आ गए। फिर हम निकालेंगे कैसे, load divide by area. Load क्या है हमारा one sixty seven point zero zero divide by twenty two point five zero करेंगे तो हमारा आया सेवन पॉइंट फोर टू। ऐसे ही सबका करेंगे, ये आ गया हमारा ये, इनका एवरेज कैसे निकालेंगे, सबको टोटल करेंगे, डिवाइड कर देंगे फाइव से, तो हमें मिल गए सेवन पॉइंट एट फोर हमारा उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ आई एवरेज। और मैंने क्या बताया था, ये स्कोर क्या कहता है, अच्छी कौन सी होगी, जिसकी 7.5 न्यूटन से ऊपर होगी। तो ये हमारी ऊपर आई, तो ये ब्रिक काफी अच्छी है यूज करने के लिए और अच्छी क्वालिटी की ब्रिक हम यूज कर रहे हैं। ये हो गया दूसरा टेस्ट। अभी हम बात करते हैं अगले टेस्ट की। एक ये टेस्ट जो सामने आप देख रहे हो, इसमें हमने एच के ग्रेड का वो लिया। इसमें क्या करते हैं, हम 20 ब्रिक लेते हैं और उसको आ, क्या करते हैं, लाइन में लग, मतलब ऐसे लाइन में लगाएंगे। मैं दिखा देता हूं आपको। ये ब्रिक ली, उसको ऐसे लाइन में लगाया, ऐसे मतलब दो तीन टाइप की लाइन लगाते हैं। 20 ब्रिक होंगी। जो ये पहले सुन लो, रिक्वायरमेंट क्या है, आईएस कोड क्या कहता है 1071 1992 कि अगर 20 ब्रिक को आप ऐसे लाइन में लगाओगे ठीक है, तो उसकी लेंथ कितनी होनी चाहिए, छियालीस सौ प्लस माइनस, अगर 80 एम एम ऊपर नीचे होता है तो चलता है। तो हमने एच के ब्रांड की ब्रिक ऐसे लाइन में लगाई 20, तो हमारा कितना आया पैंतालीस बीस, तो मतलब वो एक्सेप्टेबल है, अच्छी क्वालिटी की ब्रिक है। फिर क्या होता है, उसको विड्थ वाइज लगाना है आपको 20 ब्रिक को, ठीक है, तो उसकी कितनी होनी चाहिए लेंथ, बाईस सौ प्लस माइनस चालीस एम एम, अगर बाईस सौ चालीस हो गया या कम हो गया तो एक्सेप्टेबल है। तो हमारा कितना आया इक्कीस चौदह, तो ये भी एक्सेप्टेबल है, थोड़ा बहुत फर्क है। नेक्स्ट जो है तो उसमें क्या करते हैं, थिकनेस के लिए वैसे ही हम 20 ब्रिक को वैसे लगाते हैं हाइट में और उसको देखते हैं, अगर वो 1400 से प्लस 40 एम एम हुआ तो एक्सेप्टेबल है, कम हुआ तो एक्सेप्टेबल है, अगर उससे ज्यादा ऊपर नीचे हुआ तो वो ब्रिक एक्सेप्टेबल नहीं है, वो अच्छी क्वालिटी की ब्रिक नहीं है, उसका स्टैंडर्ड साइज नहीं यूज किया जा रहा है। तो इस तरीके से भी हम चेक करते हैं कि जो हमारी ब्रिक है उस पर जो फिजिकल टेस्ट हम करते हैं, तीन चार जो मैंने आपको बताए, एक हमारा उसका स्टैंडर्ड साइज करते हैं, स्टैंडर्ड वेट करते हैं, फिर हमारा एफ्लोरेंस टेस्ट होता है, और भी काफी टेस्ट किए जाते हैं जो आपको मैंने, अगर इस पे आप लोगों को वीडियो देखनी है, एक वीडियो मैंने इसके लाई थी कि आप कहीं भी ये टेस्ट कर सकते हो, अगर आपके पास लैब भी अवेलेबल नहीं है तब भी आप टेस्ट कर सकते हो, वो मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, नहीं तो हमारी प्ले लिस्ट है जिसपे मैंने टेस्ट, जो भी टेस्ट होते हैं साइट पे जो हम विदाउट जो लैब कर सकते हैं वो टेस्ट मैंने दिखाया है। सैंड हो गया, एग्रीगेट हो गया, सीमेंट हो गया, ब्रिक हो गया, तो वो जाके आप प्लेलिस्ट में देख सकते हो। प्लेलिस्ट का नाम है टेस्ट ऑन construction साइट्स, उसमें मैंने ये सब वीडियो डाली हुई है। आई होप आपको समझ आया होगा, आपकी काफी हेल्प होगी इस वीडियो से। और जिनको नहीं समझ आया कमेंट करो, अगर आप चाहते हो कि मैं थ्योरेटिकल लिख के वीडियो लाऊं वो भी ले आऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है। और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, ऐसी काफी वीडियोस अभी नेक्स्ट आपको मिलने वाली है। लाइव आपको आने वाला हूँ साइट से, जहां से आपको काफी चीजें सीखने को मिलेगी। एक एक घंटे की वीडियो रहेगी जिसमें मैं पूरी स्लैब का आपको बताने वाला हूँ। Thank you guys.